Good morning student, good morning, good morning आप सभी का। मैं EAD परिवार के साथ हमारे सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं current affair क्लास में, जो कि आप लोगों के डेली सुबह पाँच बजे प्रारंभ हो जाती है। और बिल्कुल हमने आपको दर्शन दिए और सभी लोग जितने भी यहाँ पर उपस्थित हैं, तो अब आगे की ओर देखिएगा। आगे का मतलब समझ रहे हो कि आने वाले एग्जामों की तरफ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और जो एग्जाम हो चुके हैं वो तो अब इतिहास बन गया, उसे इतिहास ही रहने दीजिएगा। उसका जब परिणाम आएगा समझो तो फल की कामना तो हम करते रहेंगे जब मिलेगा। अभी हमें, अभी हमें क्या देखना है, जो आने वाले एग्जाम है उन्हें ध्यान में रखना है। Aditya Sharma good morning, Rahul Kumar विद्यार्थी गुड मॉर्निंग, जय, जितने भी यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। चलिए तो हम शुरू करें क्लास को, क्लास को शुरू करें। और यूपीपीसीएल के क्वेश्चन भी धीरे धीरे आप लोग जो आपके पास क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हें भी भेजते रहेंगे कमेंट्स बॉक्स में, जो भी हमारे समझो। चलिएगा विद्यार्थियों, तो आज डेट है आपका एक अप्रैल, ठीक है ना। और <clears throat> इसमें हम लोग current affair के क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन क्या दिया गया, भारत की पहली महिला डॉक्टर के रूप में कौन जानी जाती है? भारत की पहली महिला डॉक्टर के रूप में किसे जाना जाता है, इस तरह का सवाल पूछा गया। तो आपका आंसर क्या आएगा विद्यार्थियों, आनंदी गोपाल जोशी को पहली महिला डॉक्टर के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना, पहली महिला डॉक्टर के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अच्छा, एनएचपीसी का एग्जाम सभी का होगा, है ना, और इसमें भी सामान्य अध्ययन आनी है आपकी, जनरल स्टडीज में भी आनी है, यानी कि जनरल अवेयरनेस इसमें भी आना है। और आप चाहते हो कि इसका मैराथन क्लास रखा जाए आप लोगों के लिए, तो आज मैं समय को मैनेजमेंट से बात करके विद्यार्थियों आप लोगों का जो मैराथन क्लास रखूंगा उसे संडे, संडे को फिक्स कर लेते हैं। और संडे किस समय पर, शाम को छः पाँच बजे से रख लेते हैं। शाम को विद्यार्थी आपका फाइव पी एम से रख लेते हैं हम लोग, और रात तक रख लेते हैं, या छः बजे से, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल, तीस नंबर का आना है। कितने नंबर का आना है? तीस नंबर का। चलिए, शिवम कुमार विद्यार्थी यूपीसीएल जेई के लिए बीस नंबर का। देखिए जीएस तो अपना आप में समंदर है, मैंने आपसे कहा विद्यार्थी, ठीक है ना। जीएस तो समंदर से तैयार करने के लिए हम तो आ, एक तिनके का काम कर रहे हैं, ठीक है। उस समंदर में विद्यार्थियों नाव को डूबने से बेहतर है कि तिनके का काम क्या करना है कि धीरे धीरे पढ़ाई करनी शुरू करनी है, ठीक है। चलिए, शिवम बच्चा चलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या था? आनंदी। ठीक, ध्यान दीजिएगा, आनंदी गोपाल जोशी को की एक सौ सत्तावनवीं जयंती 31 मार्च 2022 को मनाई गई। तो आनंदी बहन विद्यार्थी आनंदी बाई जोशी जो कि कादम्बिनी गांगुली के साथ इनका पश्चिम चिकित्सा भारत में पहली महिला डॉक्टर के रूप में थी एक। ठीक है, अगला सवाल क्या पूछा गया? निम्नलिखित में से किसे दूसरी बार भारतीय भुगतान परिषद, यहां पर क्या दिया गया आपका, chairman of payment council of India PCI, PCI का अध्यक्ष के रूप में दोबारा से नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो दूसरी बार नियुक्त किया गया वो व्यक्ति कौन है? विश्वास पटेल। विश्वास पटेल को नियुक्त किया गया है। ठीक है, विश्वास पटेल को नियुक्त किया गया। विश्वास पटेल 2022 में दूसरी बार भुगतान परिषद के अध्यक्ष के रूप में फिर से इन्हें चुना गया। इससे पहले उन्हें वर्ष 2018 में पीसीआई के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। ठीक है, चलेगा, अगला सवाल देखेगा, नीति आयोग ने किस संगठन के साथ भारतीय कृषि की ओर 2030 नामक पुस्तक लॉन्च करी है? NITI Aayog, National Institution Transforming India with the organise has launch a book title Indian Agriculture toward 2023। तो ये किसके साथ विद्यार्थी आपका कौन सा? तो ये है आपका भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण, Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI, ठीक है ना, एफएसएसएआई यानी कि आपका Food Safety and Standard Authority of India के साथ। <coughs> बिल्कुल बिल्कुल, मैराथन देखेगा मैं संडे को लूंगा विद्यार्थी आपके लिए। ठीक है, मैराथन आपका संडे को रखूंगा मैं, जिसमें इवनिंग में 6 बजे से लेकर आपका रात तक रखेंगे क्लास को, संडे को रहेगा ये आपका। समझो एनएसपीसी के लिए जो जनरल अवेयरनेस का आपका 30 नंबर का मैराथन है उसे मैं संडे को रखूंगा। अभी मैं थोड़ा कोर्स के अंदर व्यस्त हूं तो इस वजह से आप लोगों की क्लास को मैं संडे को रखूंगा विद्यार्थी। ठीक है, संडे को चलेगा। तो यहां देखेगा नीति आयोग, नीति आयोग का नाम आप लोगों ने यहां पर सुना और सभी नीति के बारे में जानते हैं, जानते हैं नीति के बारे में सभी जानते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, इसे क्या कहते हैं? ये कमीशन है आपका नीति आयोग। सबसे पहले तो हमें एक सवाल पूछा जाता है कि ये बना कब, तो ये बना आपका 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग बनता है। इसका अध्यक्ष कौन होता है? अध्यक्ष होता है भारत के प्रधानमंत्री, पीएम क्या होते हैं इसके अध्यक्ष होते हैं। ये एक संवैधानिक संस्था नहीं है, ठीक है, ये एक संवैधानिक संस्था नहीं है और इसमें आपको क्या-क्या दिखेंगे, उपाध्यक्ष दिखेंगे। तो उपाध्यक्ष कौन है वर्तमान समय पर और इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ कौन है। नीति आयोग के वर्तमान समय पर ये एक मैंने आपसे कहा ना कि एक संवैधानिक संस्था नहीं है, इसने रिप्लेस करा किसे, प्लानिंग कमीशन को। पहले योजना आयोग हुआ करता था, ठीक है, अब उसके स्थान पर क्या गया आपका, नीति आयोग आ गया। ठीक है, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आ गया है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, जय बच्चे कहते हैं कि मैं देखूं आपको बता दूं, आ, कॉपी हो गए थे ना, हाँ बहुत बढ़िया, पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन एक या दो शिफ्ट ऐसे होते हैं जिसमें जिसमें विद्यार्थियों बारह से पंद्रह के बीच में, और पिछली बार भी कुछ स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं कि वो पिछली बार भी उसी शिफ्ट में थे और इस बार भी उसी शिफ्ट में थे। मतलब 28 तारीख का जो मॉर्निंग का और इवनिंग का जो शिफ्ट था, इन दोनों शिफ्टों में देखो ऐसा नहीं कि बच्चों ने स्कोर नहीं किया, किया बच्चों ने बहुत ठीक ठाक स्कोर किया है, 12 से 15 के बीच में वो करके आए हैं और शायद उतने लायक भी था क्योंकि सात क्वेश्चन तो ऐसे थे कि वो सर के ऊपर से निकल रहे थे। शिफ्ट जो 28 तारीख की पहली शिफ्ट है और 28 तारीख की जो दूसरी शिफ्ट है, सर के ऊपर से इसलिए निकल रहे थे, एक तो समय का अभाव था और उसके बाद सारे के सारे ऑप्शन पढ़ने पड़ रहे थे, सारे के सारे विद्यार्थी ऑप्शन पढ़ने पड़ रहे थे, ये समस्या थी। ठीक है, और लगभग लगभग विद्यार्थियों में जो अभी लास्ट शिफ्ट हुआ जो 30 तारीख को, तो जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट हैं और जो बहुत ठीक ठाक, ठीक है ना, मैं क्या करूं, जो लगभग रेगुलर विद्यार्थियों पढ़ते हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सत्ता, देखो जो 28 तारीख की दोनों शिफ्ट की तो मैं बात कर सकता हूं, उन दोनों शिफ्ट में ऐसा था, 28 तारीख की शिफ्ट में ऐसा था विद्यार्थी, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट लगेंगे तो देखिए विद्यार्थी आपका ये सवाल, अगला सवाल हमारे पास क्या है कि जय शाह को एक वर्ष की अवधि के लिए एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त की कर दिया गया। तो एसीसी का मुख्यालय कहां पर है? पहले भी मैंने आपको बताया था, चलेगा, ठीक है ना, चलिए ठीक है ना, तो ध्यान दीजिएगा, जैसा एक वर्ष की अवधि के लिए एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया, तो एसीसी का मुख्यालय कहां पर है?
तो एसीसी का मुख्यालय देखेंगे आप लोग, एसीसी का मुख्यालय विद्यार्थियों कहां पर आपका, तो ये कोलंबो श्रीलंका के अंदर, ठीक है। पहले ध्यान दीजिएगा, यहां दिया तो है कोलंबो विद्यार्थियों श्रीलंका के अंदर इसका मुख्यालय है, ठीक है। चलिए, अगर हमें एक सवाल अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है, श्रीलंका सबने विद्यार्थियों देखा इधर पे श्रीलंका आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसके बीच में एक स्टेट है, स्टेट यानी कि दो लैंड मास को जो अलग करता है, इस स्टेट को क्या कहते हैं आपका, पाक जल संधि। पाक विद्यार्थियों जल संधि के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। और पाक जल संधि क्या कर रही है, इंडिया को या श्रीलंका को इंडिया से अलग कर रहा है, या तमिलनाडु, यहाँ पर, यहाँ पर तमिलनाडु आ गया और ये आ गया श्रीलंका, ठीक है। चलिए अगला सवाल है हमारे पास, सवाल दिया गया कि देखिए विद्यार्थियों, मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 मैं निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित आपका स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में तो किसे यह पुरस्कार दिया गया आपका? सुरेश रैना को। सुरेश रैना विद्यार्थी जो लास्ट टाइम पर आईपीएल चेन्नई सुपर किंग्स के प्लेयर थे, अभी नहीं है, ठीक। तो देखिए यहां पर पूछा गया आपका, क्या पूछा गया, पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना को मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मालदीव सरकार ने रैना को उनके पूर्व कैरियर के विभिन्न उपलब्धियों के लिए ये सम्मान से सम्मानित किया गया, ठीक है। चलिए तो देखिएगा यहां क्या पूछा गया, भारतीय सेना ने किस देश के साथ नवा संयुक्त सैन्य अभ्यास, यहां पर क्या दिया गया विद्यार्थी आपका, लिमिट टाइप जो आपका 2022 को, ठीक है ना, लेमिटाई विद्यार्थी, ठीक है। तो ये किसके साथ किया है, तो ये याद रखिएगा भारतीय, यहाँ पर याद रखिएगा सेशल्स के, ठीक है ना, ये किसके साथ आपका सेशल्स संयुक्त सैन्य अभ्यास, ठीक। यहाँ ध्यान दीजिए, तो अभी रिसेंटली भारतीय सेना और सेशल्स की रक्षा बल ने कब आपका 22 मार्च से लेकर 31 मार्च तक सेशल्स में विद्यार्थियों सेशल्स रक्षा अकादमी में नवे संयुक्त सैन्य अभ्यास लेमिटाइप विद्यार्थियों आपका 2022 का आयोजन किया है, ठीक है, 2022 का आयोजन किया है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किसने दोहा कतर में 19वीं एशियाई 100 आपका यूपी यानी कि आपका बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2022 जीती। तो बिलियर्ड्स विद्यार्थी आपका पंकज आडवाणी। पंकज आडवाणी से डायरेक्ट एक सवाल यही पूछा जाता है कि किस खेल से संबंधित है, तो पंकज आडवाणी किससे आपके बिलियर्ड्स से संबंधित है। पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित है, तो बिलियर्ड्स से संबंधित है, ठीक है ना।
चलिए पंकज आडवाणी को, ठीक है। देखिएगा विद्यार्थियों आपका अगला सवाल देखिए हमारा यहाँ पूछा गया, बहरीन इंटरनेशनल सर्किट में formula one Bahrain grand prix 2022 किसने जीता है? तो ये किसने जीता विद्यार्थी आपका, किसने जीता है? तो ये जीता गया आपका किसके द्वारा? तो याद रखिएगा चार्ल्स विद्यार्थी यहाँ पर क्या आएगा, लेक्चरर, समझ विद्यार्थी आपका चार्ल्स विद्यार्थी आपका लेक्लर ने इसे जीता है, ठीक है। बहरीन, बहरीन जो कि बहरीन की अगर कैपिटल पूछेगा आप तो कहां पर है? मनामा के अंदर है। बहरीन की जो कैपिटल सिटी है वो कहां पर है? मनामा। बहरीन की जो कैपिटल सिटी है विद्यार्थियों क्या आपका मनामा है, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल देखिएगा आपका, अगला सवाल क्या पूछता है, पूर्व क्रिकेटर जी आर विश्वनाथ की आत्मकथा विद्यार्थियों जो सह लेखक कौन है, जिसका शीर्षक क्या आपका रिस्ट यहां पर क्या दिया गया, एस्योर्ड, ठीक है ना। रिस्ट विद्यार्थी एश्योर्ड की बात की है, देखिएगा rest assured an autobiography, an autobiography G R Vishwanath की आत्मकथा के सहलेखक कौन है? तो ये इसके सहलेखक कौन है? तो आर कौशिक, आर कौशिक आएगा विद्यार्थियों, आर कौशिक, ठीक है, आर कौशिक। एनएचपीसी, एनएचपीसी का एग्जाम हमारा पांच तारीख को है ना, पांच को है विद्यार्थियों। तो आपका जो इसके लिए एक जनरल अवेयरनेस की जो मैराथन क्लास रखूंगा मैं संडे को छह बजे से, यानी कि शाम को छह बजे से, समझो संडे को आप लोग फ्री होके और इवनिंग में आपका क्लास रखेंगे जनरल अवेयरनेस की। वैसे अभी यूपीपीसीएल के लिए आप लोगों ने काफी कुछ चीजें पढ़ी है, लेकिन एनएचपीसी के लिए आपका क्लास रहेगा कब? तो संडे, जिस दिन भी संडे आ रहा है आपका उस दिन शाम को छह बजे से चलेगा। तो देखिए अब कुछ वन लाइनर क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला। धीरे धीरे हम लोग अपने पैटर्न की तरफ चलेंगे। देखिए हम लोग पहले फेस में क्या करते हैं, आपका नया सवाल पढ़ते हैं। दूसरे फेस में विद्यार्थी हम लोग क्या करते हैं, आपका रिवीजन करते हैं। तीसरे फेस में हमें वन लाइनर देखने को मिलता है और चौथे फेस में विद्यार्थियों हमें जो स्टैटिक आपका यानी कि जनरल अवेयरनेस देखने को मिलेगा, किससे, क्वेश्चन से रिलेटेड, ठीक है। और इस बार थोड़ा सा हम लोग जो नया सत्र प्रारंभ होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, नया सत्र जो हमारा प्रारंभ होगा उसमें थोड़ा सा हम लोग चेंज करेंगे अपने पैटर्न को विद्यार्थी जो हम लोग फॉलो करते आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कभी कभार किसी किसी शिफ्ट में तो क्वेश्चनों का लेवल ही कुछ और है, ठीक है।
कंप्यूटर, कंप्यूटर का तो अपने यहाँ पर हरीश सर है विद्यार्थी अभी, तो हरीश सर बता देंगे। मुकेश बहगल विद्यार्थी कहते हैं सर कंप्यूटर का भी, चलिए कंप्यूटर के क्वेश्चन भी रख लेंगे हम उसमें, कंप्यूटर के क्वेश्चन भी रख लेंगे। कंप्यूटर अलग से आना है क्या इसमें? संसद की लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? संसद की लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? यहां पर क्या दिया गया आपका, सबसे पहले तो पीएसी, पीएसी का मतलब होता है पब्लिक अकाउंट कमेटी। पीएसी का मतलब क्या होता है? पब्लिक अकाउंट कमेटी, ठीक है। इसे कहते हैं आपका हिंदी में लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति के नाम से आप लोग इसे जानते हैं, पब्लिक अकाउंट कमेटी, ठीक है। ये कब बनी थी? तो ये बनी थी आपका 1921 में, और एक पार्लियामेंट्री कमेटी है। ये क्या आपका एक संसदीय कमेटी है, यानी संसदीय का मतलब आप, ठीक है। इसमें जो सदस्य संख्या होती है वो कितने होते हैं? सदस्यों की संख्या कितनी होती है आपका? 22 होते हैं। और ये 22 किस तरह से बटे हुए हैं? ये 22 में लोकसभा से कितने लोग आते हैं? तो लोकसभा से आते हैं आपके 15 लोग, और राज्यसभा से कितने आते हैं सर? तो राज्यसभा से 7 लोग आते हैं। इसमें आपको ध्यान देना है कि इसका जो अध्यक्ष होता है, ठीक है, इसका जो अध्यक्ष होता है वो क्या होता है? हमेशा से सदन में, सदन में विपक्षी दल का नेता, विपक्षी दल का नेता, विपक्षी दल का नेता। तो इतना तो हमें याद रहना चाहिए, ठीक है ना। अब देखो सवाल तो किसी तरफ से भी पूछ रहे हैं, अब समझो विद्यार्थी आपका ये एक पार्लियामेंट्री कमेटी है, इसमें लोकसभा से कितने मेंबर आए आपके? 15 आए। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है विद्यार्थियों आपका जो बजट जारी किया गया, अब वो बजट, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा, इसका जो मुख्य काम क्या होता है, जो बजट जारी किया गया था, ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा उसे क्या करता है, कैग, कैग का नाम सुना आपने? कैग उसे चलेगा, ठीक है ना। तो अधि बिल्कुल अधीर रंजन चौधरी अभी वर्तमान समय पर ये क्या करती है आपकी जो कैग की रिपोर्ट का प्रतिवेदन देती है। कैग जो अपनी रिपोर्ट सौंपती है किसे? राष्ट्रपति को। और ये अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? ये सबसे महत्वपूर्ण आपका रिपोर्ट किसे सौंपती है? तो ये सौंपती है आपका किसे विद्यार्थियों, किसे सौंपती है? लोकसभा को। लोकसभा को सौंपती है, लोकसभा को अपनी रिपोर्ट सौंपती है, ठीक है। चलेगा, क्या सवाल है, आ, क्या पूछ रहे हैं हमारे शिवम बच्चा? सर 28 तारीख की सुबह को आपने एक ही क्वेश्चन रिपीट किया, कौन सा था? <laughs> अधीर, अधीर रंजन, धीर महोत्सव, धीर महोत्सव, धीर महोत्सव और तमांग उत्सव। समझ विद्यार्थियों, तमांग उत्सव, ठीक है। ये, ये हमारा कहां पर, कौन सा तम, कहां पर बताया होगा मैंने आप लोगों को? ये अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश होगा धीर महोत्सव और तमांग महोत्सव, ठीक है, चलेगा। तो इसमें आंसर क्या था आपका? सात आंसर था, ठीक। अगला सवाल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतरराष्ट्रीय विद्यार्थियों हवाई अड्डा कहां पर है? ठीक है, चलेगा। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा हमें देखने को मिलेगा। इनके नाम पर प्रत्येक वर्ष हम लोग क्या मनाते हैं? पराक्रम दिवस मनाते हैं। प्रत्येक वर्ष पराक्रम दिवस मनाते हैं ट्वेंटी थर्ड, हाँ तेईस विद्यार्थी आपका जनवरी को, ठीक है ना, पराक्रम दिवस, ये भी याद रखेगा। और कब से मना रहे हैं इसे? तो 2021 में हमने पहली बार मनाया, 2021 से प्रत्येक वर्ष, ठीक है ना, चलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका? वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल इसका आंसर आएगा, ठीक है, पश्चिम बंगाल आंसर आएगा। हाँ, इसका नाम पहले क्या हुआ करता था? दमदम एयरपोर्ट हुआ करता था, ठीक। धरनी पोर्टल कैसा है? जैसे अपने उत्तर प्रदेश में है ना, उत्तर प्रदेश में क्या है? भू अभिलेख है, यानी भूमि संबंधी जो भी जानकारी है आपको यहां से प्राप्त हो जाएगी। तो ये तेलंगाना, तेलंगाना राज्य कब बना हमारा? तो तेलंगाना बना था आपका दो जून 2014 को बना था, 2014 को। तो ये पूछा जाता है कि 2 जून को स्थापना दिवस के रूप में मनाता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल का विद्यार्थी देखिए, जो इलेक्ट्रिकल का शेड्यूल तो आज क्लास लगा हुआ है ना, आज तो इलेक्ट्रिकल के लिए क्लास लगा होगा ना, देख लीजिएगा। देखो मैं जो इलेक्ट्रिकल के लिए मैराथन क्लास का शेड्यूल है एनएचपीसी के लिए एक बार देख लेते हैं, हम लोग चेक कर लेते हैं, अभी देख लेते हैं विद्यार्थी आपका कहाँ चला गया।
लगा तो है, देखिएगा मैराथन क्लास आपका एनएचपीसी, अच्छा ये एनएचपीसी जेई के लिए कंप्लीट सिलेबस ये आपका ऑब्जेक्टिव, ठीक है, कम, और ये आज सुबह आठ बजे से तो है, देख लीजिएगा आठ बजे से है ना, आप लोग आठ बजे क्लास में उपस्थित रहेगा। लिखा था, देखिए आप जाके देखिएगा विद्यार्थियों आपका एनएचपीसी जेई 2021 के लिए मैराथन कंप्लीट सिलेबस ऑब्जेक्टिव, इसमें रमन सर क्लास लेंगे, ठीक है। बाकी देख आपका आठ बजे लगा रखा है, देख आठ बजे, सुबह आठ बजे से है ये क्लास, आज सुबह आठ बजे से है, चलेगा। तो हम लोग देखेंगे आपका, तो ये आपका आंसर क्या था, तेलंगाना इसका आंसर था, जो हमने क्वेश्चन देखा यहाँ पर, इसका आंसर क्या था, तेलंगाना। अगला सवाल देखिए, ये Luheri state first hydro power project का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो ये हमारे कौन से राज्य में आपका, तो राज्य रहेगा हिमाचल प्रदेश, ठीक है ना, हिमाचल प्रदेश, और ये सतलज नदी पर, ठीक है। उसके साथ साथ ध्यान दीजिएगा, हिमाचल प्रदेश में नाटी उत्सव मनाया जाता है, समझो नाटी उत्सव मनाया जाता है, ठीक। और साथ ही साथ आपको याद होना चाहिए great Himalayan, great Himalayan national park, ये कहां पर हमारा, तो ये हिमाचल प्रदेश के अंदर ही है। और इसके साथ साथ आपको पिन वैली भी दिख जाएगा, पिन वैली नेशनल पार्क भी दिख जाएगा। जो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है और रानी की वो, रानी की विद्यार्थियों वाव करके आता है, ठीक है ना। ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में एक साथ घोषित किए गए थे 2015 में। और आपसे एक सवाल पूछता है कि रानी की वाव कहां पर है, तो ये गुजरात में। गुजरात में कौन सी नदी के किनारे है, तो ये सरस्वती नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? सरस्वती नदी के किनारे है, ठीक है ना, सरस्वती नदी के किनारे, याद रखिएगा। चलेगा, ठीक है, रानी की वाव विद्यार्थियों सरस्वती नदी के किनारे, ये गुजरात में। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर क्या दिया गया विद्यार्थी आपका, portrait of power half a century on ring side, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? Portrait of power half a century of being at ring side, ठीक है, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो ये किसकी आत्मकथा? रमन सर से देखिएगा, आप अब जिस कोर्स में हो या तो वहां पे कर लीजिएगा।
ठीक है, कोर्स में हो तो वहां पर कर लीजिए बच्चा, ठीक है। तो ये किसके जो वर्तमान समय पर हमारे क्या है, फाइनेंस वित्त आयोग, ठीक है ना, जो पंद्रहवां वित्त आयोग है, पंद्रहवां वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग जो कब से शुरू आपका 2021 से लेकर 2025 तक है। इस वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? नंद किशोर सिंह है। इनकी ऑटोबायोग्राफी है, इनकी ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट सवाल देखिएगा आपका, चंदौली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? चंदौली राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है? तो चंदौली आपको देखने को मिलेगा कहां पर? महाराष्ट्र में। समझो कहां पर देखने को मिलेगा चंदौली? आपको महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके साथ साथ आपको यहां पर तादोबा, तादोबा भी देखने को मिल जाएगा और उसके साथ साथ आपको यहां पर गोगामल, गोगामल नेशनल पार्क भी देखने को मिल जाएगा। महाराष्ट्र में गोगामल नेशनल पार्क भी देखने को मिल जाता है, ठीक। अगला सवाल देखिए, यूपीपीसीएल जेई के लिए हमने कुछ सेट बनाए थे विद्यार्थियों, तो उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट सेट में से एक सेट ये भी था आपका, जहां पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किसने सातवीं बार मेंस विद्यार्थियों वैलेंट डी और पुरस्कार जीता, सातवीं बार। अब फीफा अवार्ड अलग है और ये क्या है आपका वैलेंट डी और अवार्ड है अलग है, ठीक है। तो यहां आपने आंसर क्या दिया था? लियोन मेसी का नाम। यहां पर किसका नाम आएगा? लियोन मेसी का नाम आएगा, ठीक है, क्योंकि आपको जनरल अवेयरनेस में सब जगह एक समान सवाल पूछे जाते हैं। तो सातवीं बार मेंस विद्यार्थियों वैलेंट डी और पुरस्कार जो जीता तो वो किसने जीता? लियोन मेसी ने जीता। किसने जीता विद्यार्थियों? तो लियोन मेसी ने जीता था, ठीक है। चलेगा, अगला सवाल देखिएगा, बाल कवि बैरागी का वास्तविक नाम क्या है? ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य भी रह चुके हैं, समझो, और कहां पर? मध्य प्रदेश, समझो एमपी मध्य प्रदेश से क्या करते हैं आपका बिलोंग करते हैं। तो इनका नाम क्या है आपका? नंद विद्यार्थियों, नंदराम दास, ठीक है। अभी मध्य प्रदेश में कुछ पोस्ट आई है विद्यार्थी आपका, ठीक है, आपने देखा होगा और इसकी जानकारी आप लोगों को होगी। चलेगा, नेक्स्ट देखेगा, हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? और ये तो हमारे लगभग हर, हर दूसरे तीसरे एग्जाम में पूछ लेता है, लेकिन पूछता उनके एग्जाम में जिनको आता नहीं, जिनको आता है विद्यार्थी उनके उसमें तो धीर पूछ लेगा, उनके उसमें विद्यार्थियों। चलो कंबाला पूछा था, कंबाला मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ना, कंबाला भी पूछा गया था।
ठीक है ना। तो देखिएगा कंबाला, देखिए विद्यार्थी आपका, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, सॉरी कंबाला कह रहा हूं मैं, हार्नबिल आपका ये पूर्वोत्तर भारत में नागालैंड में मनाए जाते हैं, ठीक है। और एक पूछा गया था आपका कंबाला, तो कंबाला मैंने आपको बताया था कई बार कि कंबाला क्या है, भैंसों की दौड़ है। और ये कहां से जुड़ा हुआ आपका, कर्नाटक से। किस राज्य से विद्यार्थियों, कर्नाटक से। तो ये किसकी दौड़ है, भैंसों की दौड़ है। समझो जैसे जल्लीकट्टू होता है ना, कहां पर जल्लीकट्टू कहां से हमारा, तमिलनाडु से, वो बैलों की दौड़ है, तो ये भैंसों की दौड़ है, कंबाला, ठीक है ना। चलेगा, कंबाला विद्यार्थियों कहां पर, कर्नाटक में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल, ये कैलपौध विद्यार्थियों, कैलपौध एक फसल उत्सव है जो स्वदेशी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। भारत के किस राज्य में कैलपौध का जो फसल उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए ठीक है ना, तो ये सवाल देखिएगा आपका पूछा जाता है, तो यहां पर राइट आंसर क्या आएगा आपका, कर्नाटक। ये भी कर्नाटक से, ये भी कर्नाटक से है, और कर्नाटक से आपको यक्षगान भी दिखेगा। यक्षगान भी विद्यार्थी कहाँ का है हमारा, कर्नाटक राज्य का ही है, ठीक है ना। चलेगा, अब ये किसके उसमें पूछा गया था, भूतकोला। मैंने बताया था आप लोगों को, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ा रखा। अब देखो मैंने जीएस तो समंदर है, उस समंदर में विद्यार्थियों बहुत सारी चीजें ढूंढ ढूंढ के निकाल के आपको दी है, और 20 में से मैं जानता हूं कि बहुत सारे बच्चों के तेरह चौदह नंबर ही आ रहे हैं, लेकिन कुछ तो ऐसे भी है ना कि जिनके अठारह उन्नीस है, लास्ट लास्ट के शिफ्ट वालों के अठारह उन्नीस है। चलिए ठीक है, तो ये भूतकोला कहां पर मनाया जाता है ये पूछा था किसी एक शिफ्ट में, यहां पर पूछा गया ये थुम्मन जिला विद्यार्थी जो नोंग नोंगपोक सिकमाई पुलिस स्टेशन देश का सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला पुलिस स्टेशन है, तो ये कौन से राज्य में हमारा, तो ये राज्य हमारा कौन सा, मणिपुर। पूर्वोत्तर भारत में कहां पर है ये आपका, मणिपुर के अंदर, ठीक है। मणिपुर में भी जो आपको बताया था विद्यार्थियों कौन सा, संघाई उत्सव बताया होगा, संघाई उत्सव बताया था आपको। और कचाई लेमन, कचाई विद्यार्थियों लेमन, कचाई लेमन जो उत्सव है आपका ये भी यहीं पर मनाया जाता है, जिसे जीआई टैग भी प्राप्त हुआ है, जिसे विद्यार्थियों जीआई टैग भी प्राप्त हुआ है। हाँ, सबसे लास्ट शिफ्ट में सत्रह अठारह, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना। चलेगा, अगला सवाल देखिएगा, the free voice on democracy, ठीक है, कल्चर एंड नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के जो लेखक है वो किसने लिखी है ये, रवीश कुमार। समझ विद्यार्थियों, रवीश कुमार। चलिए यहां से एक सवाल आपको बता देता हूं, आप लोग जानते हो किसके बारे में, रेमन मैग्सेसे, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में सभी लोग जानते हो, जानते कि नहीं जानते? चलो जानते हैं रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है इसकी शुरुआत हुई थी आपका 1957 में, जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। तो रेमन मैग्सेसे विद्यार्थियों जिन्होंने एक लीडर के तौर पर, समझ किसके तौर पर, एक यानी कि विश्व बिरादरी में उस युद्ध को रोकने के लिए एक अहम भूमिका निभाई, जिस कारण से उनके नाम से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत हुई। और इसे कौन देता है? तो इसे दिया जाता है आपका फिलीपींस सरकार के द्वारा। समझो फिलीपींस विद्यार्थियों सरकार के द्वारा दिया जाता है, यानी कि मनीला में ये पुरस्कार दिया जाता है। कहां पर? मनीला के अंदर। इसे क्या कहते हैं, इसका निक जो उपनाम इसका, तो इसे कहा जाता है एशिया का नोबेल। एशिया का विद्यार्थियों, एशिया का नोबेल भी कहा जाता है इसे, ठीक है, एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है इसे। और ये पांच अलग अलग कैटेगरी में दिया जाता है। अब यहां पर बात करते हैं इंडिया के परिप्रेक्ष्य में, तो प्रथम भारतीय, प्रथम भारतीय जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, प्रथम भारतीय विद्यार्थियों, तो वो कौन थे? विनोबा भावे। विनोबा भावे जो भूदान आंदोलन से जुड़े थे और इन्हें 1958 में ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और लास्ट भारतीय, यानी कि अगर मैं बात करूं विद्यार्थियों, लास्ट टाइम पर 2019 में ये पुरस्कार रवीश कुमार जी को दिया गया। विद्यार्थियों रवीश कुमार जी आप जानते हो कि एनडीटीवी के पत्रकार हैं, तो उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है ना। तो देखिए कब आपका 2019 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड 1957 से स्टार्ट होता है और फिलीपींस गवर्नमेंट के द्वारा यह अवार्ड दिया जाता है। इसे एशिया का नोबेल भी कहा जाता है। फर्स्ट इंडियन जिन्होंने इसे प्राप्त किया, पहले भारतीय विनोबा भावे 1958 में, जबकि 2019 में किसे मिला था? रवीश कुमार जी को मिला था, ठीक है। एक सवाल पूछा गया था पवनार आश्रम के बारे में। पवनार विद्यार्थियों आश्रम के बारे में पूछा था, तो देखिएगा पवनार आश्रम कहां पर आपका? महाराष्ट्र में है पवनार आश्रम। और 1940 में गांधी जी ने क्या करा था? व्यक्तिगत सत्याग्रह, व्यक्तिगत विद्यार्थियों सत्याग्रह प्रारंभ करा था, ठीक है ना, सत्याग्रह। तो यहीं से विनोबा भावे ने, पवनार आश्रम से विनोबा भावे ने क्या करा था आपका, यानी कि व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रारंभ किया था, ठीक है।
मैराथन कब से शुरू होगी? मैराथन बच्चा अभी बताए तो आपको, अभी तो बताया था, मैराथन रमन सर की है आठ बजे से, ठीक है, तो चलेगा। ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, आपका नन ऑफ दी जाएगा इसमें, ये हमारे पश्चिम बंगाल में है, आठ बजे से शुरू हो गया उसका। हेमिस विद्यार्थी यहाँ पर क्या है आपका, जो हेमिस उत्सव किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो हेमिस उत्सव आपका ये गुरु पदम संभव, गुरु पदम संभव कहां पर, तो ये मनाया जाता है हमारे कौन से राज्य में, तो केंद्र शासित प्रदेश हमारा लद्दाख। समझ विद्यार्थियों, लद्दाख के अंदर ये मनाया जाता है आपका हेमिस। और हेमिस के नाम से आपको आप लोग जानते हो कि हेमिस क्या आपका एक नेशनल पार्क भी है, और ये कहां पर है, तो भारत का सबसे बड़ा, भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा नेशनल पार्क है कहां पर, लद्दाख के अंदर, ठीक है ना, हेमिस तो आपका। अगला सवाल देखिए, प्रत्येक वर्ष आपका वर्ल्ड सॉइल डे के रूप में, विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाए जाते हैं। प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाए जाते हैं, तो ये मनाए जाते हैं पांच दिसंबर को। समझ कब मनाया जाता है विद्यार्थियों, पांच दिसंबर को मनाया जाता है। अगला सवाल देखिए, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा कहां से ली गई है? इसके लिए आपको क्या समझना है पहले तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो सातवीं अनुसूची है, कौन सी, सातवीं अनुसूची को देखिएगा। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, भारतीय संविधान में टोटल कितने, बारह अनुसूचियां हैं, ठीक है। उन बारह में से सातवीं को अगर आप लोग पढ़ते हो तो इसे तीन भागों में बांटा गया, यानी शक्तियों का बंटवारा किया गया, ठीक है। जिसमें सबसे पहले क्या दिया गया, यूनियन लिस्ट, संघ सूची दिया गया, दिया गया ना। उसके बाद दिया गया विद्यार्थी हमारा स्टेट लिस्ट, यानी कि राज्य सूची की बात की गई। जबकि तीसरा क्या दिया गया आपका, समवर्ती सूची दी गई है, समवर्ती सूची दी गई है और विषय बांटे गए। तो ये है समवर्ती सूची, और ये समवर्ती सूची यानी कहां से लिया गया, ऑस्ट्रेलिया दिख रहा है कहीं पर होगा ऑस्ट्रेलिया, है ना, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया विद्यार्थी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से इसे लिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। और इसमें टोटल वर्तमान समय पर कितने, 52 सब्जेक्ट रखे गए, यानी इन सब्जेक्टों पर दल बदल देखिएगा। चलो आपको ध्यान देना होगा थोड़ा सा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 52वां जो संविधान संशोधन होता है, 52वां विद्यार्थियों संविधान संशोधन होता है आपका 1985 में, 1985 में, ठीक है। और इसके तहत भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची शामिल की जाती है। अब सवाल क्या था मुझे नहीं पता, दसवीं विद्यार्थियों अनुसूची शामिल की जाती है और इस दसवीं अनुसूची में क्या किया गया आपका, दल बदल, दल बदल कानून का प्रावधान रखा गया, दल बदल कानून का प्रावधान रखा गया, प्रावधान, ठीक है, यहाँ पर प्रोविजन था विद्यार्थी आपका, यानी कि जो एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जाते हैं तो उनकी सदस्यता कब रद्द होगी, किस कंडीशन में रद्द होगी, वो सदस्य के रूप में या फिर विद्यार्थी उनकी सीट रिक्त मानी जाएगी। तो ये इस पर अब देखो दो चीजें, दल बदल के संबंध में लोकसभा में निर्णय कौन लेगा, लोकसभा में, अब देखो सवाल थोड़ा पूछ लिया था ना, लोकसभा में इसका निर्णय कौन लेगा, यानी कि निर्णय विद्यार्थियों लोकसभा में इसका निर्णय कौन लेगा, तो लोकसभा अध्यक्ष लेंगे। और राज्य विधानसभा की अगर बात करेंगे कि विधानसभा में इसका निर्णय कौन लेगा, तो राज्य विधानसभा अध्यक्ष लेंगे। दो चीजें आपका दल बदल के संबंध में, ठीक है, दल बदल के संबंध में आपसे पूछा जाता है ना, याद रखिएगा, दल बदल के संबंध में राज्य विधानसभा में कौन इस पर अधिकार ले, सॉरी निर्णय लेने का अधिकार किसको है, तो विधानसभा अध्यक्ष को है और लोकसभा। ये क्योंकि अब लॉजिकली पूछ रहे हैं ना, तो ये चीजें याद होनी चाहिए हमें कि 52वां अमेंडमेंट किससे था, इसमें 10वीं अनुसूची शामिल की गई जिसमें दल बदल कानून दिया गया था। चलेगा, एक छोटा सा सवाल है विद्यार्थियों, अभी उत्तर प्रदेश विधानसभा, आप जानते हो कि उत्तर प्रदेश विधानसभा में सीटों की संख्या कितनी आपकी 403 है, ठीक है। तो इसमें कैबिनेट मंत्रियों की, कैबिनेट समझो विद्यार्थी, जो आपके कैबिनेट मंत्री होंगे अधिकतम कितने होंगे, अधिकतम कितने हो सकते हैं। यूपी विधानसभा विद्यार्थी आपका बन गया, ठीक है। तो कैबिनेट मंत्रियों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग अनुराग कश्यप बच्चा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आपसे सवाल क्या पूछा, सब अलाउ है विद्यार्थी, सब अलाउ है, अदर भी अलाउ है। अधिकतम कितनी हो सकती है, मैंने क्या कहा, कैबिनेट मंत्रियों की अधिकतम, बहुत बढ़िया, अधिकतम कितनी हो सकती है आपका 15%। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 91वां अमेंडमेंट अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा इसमें क्या लिखा गया, ठीक है ना, कि यानी कि कैबिनेट मंत्रियों की संख्या अधिकतम 15% हो सकती है और कम से कम कितने, 12 कैबिनेट मंत्री होंगे, इससे कम नहीं होंगे, ठीक है ना, कम से कम कितने, 12, और अधिकतम राज्य विधानसभा की जो सीटें हैं उसका 15%, 100, ठीक है। अच्छा इसका 100 नहीं आ रहा है 15%, चलेगा। देखिए विद्यार्थी आपका अगला सवाल, अगला सवाल क्या पूछा गया, उस तेरह वर्षीय खिलाड़ी का नाम बताएगा जो अब तक सबसे कम उम्र में ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेताओं में एक है। तो ये कौन है? मोमोजी विद्यार्थियों निशिया, ठीक है। आपसे सवाल लेकिन क्या पूछ लिया आपसे, देखो हमने ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ा, मैराथन में भी पढ़ा होगा और current affair की मैगजीन में कई बार दिया आप लोगों को। तो देखिएगा सवाल पूछा गया था पैरा ओलंपिक जो खेल है विद्यार्थी आपका, पैरा ओलंपिक खेलों का आयोजन 2020 में कहां पर हुआ, तो आपने टोक्यो आंसर कर दिया। लेकिन उसने टोक्यो ऐसा नहीं दिया ना, उसने लॉजिकली दिया कि देखिए भारत के लिए पैरा ओलंपिक में पहली जो महिला, समझ विद्यार्थियों, पहली महिला जिन्होंने क्या करा, स्वर्ण पदक विजेता, यानी कि पहला स्वर्ण किसने दिलाया पैरा ओलंपिक 2020-21 में, जो भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया, और महिला पूछा गया था। याद है आप लोगों को, याद आ रहा है? किसी एक शिफ्ट में तो पूछा गया था ना, पैरा ओलंपिक खेलों में विद्यार्थी पहला स्वर्ण, ठीक है। हाँ तो, नहीं ये नहीं, टोक्यो तो दिया ही था ना, टोक्यो तो उसमें A B C D logically पूछा गया था ना कि पहला स्वर्ण पदक किसने दिया, टोक्यो में हो रहा है विद्यार्थी आपका, अगला यहां पर होगा। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों की बात की गई है, ठीक है ना। ठीक है, देखिएगा अवनी लेखरा, बहुत बढ़िया, अवनी लेखरा विद्यार्थी, ठीक है ना, समझ विद्यार्थी आपका अवनी लेखरा, ये बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छा आप लोगों को मैंने पहले भी कई बार बताया होगा। चलेगा, ठीक है। लवलीना, इन्हें पहला, देखिए भारत के लिए पहला जो पदक दिलाया था अब किसमें, तो इन्होंने तो दिलाया था विद्यार्थी आपका किसमें, बॉक्सिंग में, पूर्वोत्तर भारत से बिलोंग करते विद्यार्थी इन्होंने पहला पदक दिलाया था। ये तीसरे शिफ्ट में पूछा गया था, तीसरे नहीं कल के जो तीस तारीख का शिफ्ट था ना, लास्ट शिफ्ट, उसमें पूछा गया था। और लवलीना विद्यार्थी बॉर्गनविल के बारे में पूछा गया था कौन से खेल से संबंधित है। भारत के लिए पहला पदक भी इन्होंने ही दिलाया था, पहला पदक याद रखे, वहां पैरालंपिक में पूछ लिया और यहाँ ओलंपिक में पूछ लिया, यहाँ ओलंपिक में पूछा गया था। हाँ अवनी लेखरा, अवनी लेखरा तो पैरालंपिक से है ना, अवनी लेखरा विद्यार्थियों पैरालंपिक से है और वो पहले शिफ्ट में पूछा गया था, सत्ताईस तारीख वाली शिफ्ट में था। और ये आपका जो बॉक्सर की बात करूंगा मैं विद्यार्थियों, किसकी, लवलीना बोगनविल की विद्यार्थियों, ठीक है। तो ये पूछा गया था आपका किसमें, लास्ट शिफ्ट में।
चलिए यहाँ पर क्या आएगा आपका 51 ए। 51 ए के बारे में बहुत कुछ चीजें आप लोगों को बता रखी है। अब तो सिर्फ इससे काम नहीं चल रहा ना, अब यहाँ पर याद रखिए मैंने कल वैसे कल के उसमें आपको इसके बारे में डिटेल में समझा रखा है। हाँ, 42 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा शामिल किया गया, ठीक। और पहले हमारे पास क्या होते थे, 10 कर्तव्य होते थे, अब 11वां भी जोड़ा गया, ठीक है ना। उसके साथ साथ आप लोगों को सवाल देखेगा, यहां से क्या पूछता है कि इसमें कर्तव्य क्या है, तो कर्तव्य जैसे राष्ट्रगान का आपको सम्मान करना है, जैसे विद्यार्थियों कि जो स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े हुए जो क्रांतिकारी है, जो स्लोगन है, उनका आपको सम्मान करना है। इस तरह से आपके कर्तव्य इसमें शामिल किए गए, ठीक है। अच्छा 50 यहाँ पर सॉरी ये क्या है आपका 50 ए कर दिया मैंने, 51 ए, 51 ए आएगा इसका है, और भाग कौन सा आएगा आपका 4 ए आएगा। तो देखिए मेरा ध्यान दूसरी तरफ था, अब समझो, चलो अब ध्यान दीजिएगा, जो फंडामेंटल आपका ड्यूटीज दी गई है ये 51 ए के अंदर दिया गया, और पार्ट की बात करेगा तो 4 ए के अंदर रखा गया। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल, केंद्र सरकार ने मेडिकल कोर्सेज में ओबीसी के लिए कितना आरक्षण की घोषणा करी है? तो ये करी आपका 27%, ठीक है ना। और ये किसके द्वारा दिया गया था? तो मंडल कमीशन, मंडल आयोग, मंडल आयोग ने रिकमेंड किया था इसे, जो 1979 के आसपास बना था, तो इसी ने 27% के लिए रिकमेंड किया था। उससे पहले काका कालेकर कमेटी बनी थी, ठीक है, चलेगा, ठीक है ना। चलिए विद्यार्थी, अच्छा ए का पेपर कल है, बहुत बढ़िया, यूपीपीसीएल ए का पेपर है हमारा, चलेगा। संविधान के किस अनुच्छेद में, तो ए तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन से पीछा नहीं छुड़ाएगा, ए विद्यार्थियों कॉन्स्टिट्यूशन से पीछा नहीं छुड़ाने वाला है। और स्टैटिक, ए में आपको कॉन्स्टिट्यूशन और स्टैटिक देखने को मिलेगा, ठीक है ना, स्टैटिक मिलेगा, स्टैटिक ज्यादा मिलेगा आपको, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि वहां पर मिलेगा आपको और स्टैटिक मिलेगा। प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दी जाए, तो ये कहा गया आपका किसमें, आर्टिकल 350 ए के अंदर। और अगर आपसे पूछा जाता है कि कौन सा पार्ट ये रिकमेंड करता है विद्यार्थियों, तो पार्ट 17 आएगा आपका, भाग 17, जिसमें क्या दिया गया आपका, राजभाषा दिया गया, समझो राजभाषा। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आपका आर्टिकल 350 ए के अंदर, इससे पहले आप लोगों को, ठीक है ना, चलेगा, ठीक है। तो आपको हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं एग्जाम से पहले। नेक्स्ट देखिएगा अगला सवाल। अगला सवाल क्या पूछ रहा हमें? अगला सवाल पूछ रहा है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शैक्षिक अधिकारिता कोष की घोषणा की है? ठीक है ना। तो यहाँ पर किसने करी है? तो ये घोषणा करी आप लोग देखिएगा केरल राज्य के द्वारा किया गया, ठीक है ना, केरल राज्य सरकार के द्वारा किया गया। चलेगा, चलिए नेक्स्ट सवाल देखिए। नेक्स्ट सवाल, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की। अब आप लोगों को कहां पर जाना है? तो उच्च न्यायालय को अगर आप पढ़ोगे तो आर्टिकल 214 में पढ़ोगे। 214 में क्या दिया गया विद्यार्थी आपका? हाई कोर्ट की व्यवस्था दी गई है, राज्यों में न्यायिक व्यवस्था की बात की गई। और यहां अगर आप देखोगे तो क्या है विद्यार्थी आपका, भारत में वर्तमान समय पर 25 हाई कोर्ट है, समझो 25 हाई कोर्ट है। तो हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति की जाती है तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, समझो विद्यार्थी, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है जो चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, अगला सवाल 2021 के महीने के लिए, अगस्त महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण करने के लिए किस देश ने फ्रांस से पदभार ग्रहण किया है? तो वो देश कौन सा है? तो यह है इंडिया। यानी भारत ने UNSC United Nation Security Council की अध्यक्षता पहली बार भारत ने अध्यक्षता करी और कब करी आपका? अगस्त 2021 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। अच्छा, एक आपका इंटरनेशनल सोलर अलायंस से सवाल पूछा गया था 28 तारीख की इवनिंग शिफ्ट में, समझो, यानी कि अब क्या सवाल था मुझे ध्यान नहीं, लेकिन सवाल पूछा गया था, ठीक है। तो इसका अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष तो हमने बात करी कि अध्यक्ष कौन है, तो भारत इसका अध्यक्ष है। इसमें जो सबसे नया रिसेंट में विद्यार्थी यानी कि नवीनतम मेंबर 101वां सदस्य बना, तो वो कौन बना? अमेरिका। और आपसे पूछा गया कि विंड एनर्जी विद्यार्थियों या फिर आपका सोलर एनर्जी में भारत का स्थान कौन सा है। इनमें से कोई एक सवाल पूछा गया था कि पवन ऊर्जा में भारत का विश्व में कौन सा रैंक है, या सोलर ऊर्जा में भारत का, सौर ऊर्जा में, सौर ऊर्जा में भारत का कौन सा स्थान है। इनमें से कोई एक सवाल पूछा गया था। देखिएगा पवन ऊर्जा में, देखिए पवन ऊर्जा विंड एनर्जी, पवन ऊर्जा में पूछा गया था, और या तो आपका किसमें पूछा गया था? सौर विद्यार्थियों ऊर्जा उत्पादन में, है ना, सौर ऊर्जा उत्पादन में, और जिसमें चार से शुरुआत हुई थी, चार और ग्यारह ऐसा कुछ करके दिया गया था, है ना।
सोलर एनर्जी में विद्यार्थी भारत का कौन सा स्थान है उत्पादन में? आज ढूंढ के बताओगे एक बार। ऑप्शन चार से स्टार्ट था विद्यार्थी, एक तो नहीं था। हाँ, भारत इसमें सबसे ज्यादा सक्रिय है, इतना कह सकते हैं कि भारत इसमें सबसे ज्यादा सक्रिय है, ठीक है। गुड मॉर्निंग गोविंद बच्चा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आपने तो नहीं दिया ना पेपर इस बार गोविंद बच्चा, आपको वैसे देना भी नहीं चाहिए था। चलेगा, ठीक है ना। रमन बच्चा आपका तो तीस तारीख का शिफ्ट था, तीस में तो ठीक आए थे, तीस वाले में तो ठीक क्वेश्चन आए थे दोनों शिफ्ट में। चलेगा, ठीक है। जिनका पहले से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ आ, उनको नहीं देना चाहिए था एग्जाम वैसे, समझो। सुलावेशी गुफा चित्रकला देखिएगा ये किस देश में आ, मिली थी, तो ये कहाँ पर मिली थी आपका, तो ये इंडोनेशिया के अंदर। ये कहाँ से प्राप्त हुई थी आपका, इंडोनेशिया से प्राप्त हुई थी, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास को बिल्कुल बहुत बढ़िया, आपको नहीं दिया, हाँ बहुत अच्छी बात है आपने नहीं दिया, चलेगा। अच्छा ट्वेंटी नाइन सेकंड शिफ्ट में चलेगा, ठीक है। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करेंगे। आज की क्लास को भी अट्ठाईस को था, बहुत बढ़िया, चलिए ठीक है ना। चलिए ठीक है, तो एनएचपीसी के लिए आप लोगों के लिए मैराथन क्लास है और ये टेक्निकल क्लास होगी आपकी आज सुबह आठ बजे से है, जो कि शेड्यूल में आपको जाके देख सकते हो। और स्टैटिक की कब रहेगी, जनरल अवेयरनेस के विद्यार्थियों ये क्लास कब रहेगी, तो जनरल अवेयरनेस की मैं ये विद्यार्थियों संडे को लूंगा, ठीक है ना। संडे को मैं क्लास रखूंगा और संडे का आपका इवनिंग में छः बजे से, इवनिंग में विद्यार्थी आपका छः बजे से, और देखेंगे अधिकतम कितना होता है, ठीक है ना। चलिए, तो आज की क्लास को यहीं पर, ठीक है, तो विद्यार्थी आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।